अगर आप विंडोज़ के यूज़र हो, विंडोज़ पीसी यूज़ करते हो, तो एक कमाल का सॉफ्टवेयर आपको बताऊंगा, आपके विंडोज़ में एड ऑन फीचर्स ला देगा, इतने सारे सुपर फीचर्स ला देगा ये एक सॉफ्टवेयर, जो कि माइक्रोसॉफ्ट के स्टोर पे भी अवेलेबल है बिल्कुल फ्री में। चलिए देखते हैं।
देखिए, इसे डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में जाना है और स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है powertoys. जैसे ही आप powertoys टाइप करेंगे, यहाँ पे देखिए आपके पास एक ऐप आएगा जो कि माइक्रोसॉफ्ट का ऐप होगा। इस पर आप क्लिक कीजिएगा और क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा प्रोवाइड किया गया है ये ऐप है। ये ऐप माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के द्वारा प्रोवाइड किया गया है। खैर, मैंने इसे इंस्टॉल करके रखा है, आप इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा और इंस्टॉल करने के बाद अब हम इसे ओपन कर लेते हैं ऐप को। ये ऐप अब हमारा ओपन हो गया है। ये जनरल सेटिंग है, जनरल सेटिंग बाद में देखेंगे, पहले देखते हैं सारे फीचर्स के बारे में। ऑलवेज ऑन टॉप एक ऐसा फीचर्स है जिसके थ्रू आपका जो पीसी है, वो पीसी का जो विंडो है वो टॉप पे पिन हो जाएगा। इसका शॉर्टकट अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे तो इसका शॉर्टकट क्या है, इसका शॉर्टकट है विंडो कंट्रोल और टी। यहाँ से आप इस शॉर्टकट को चेंज भी कर सकते हैं, यहाँ से आप इस शॉर्टकट को एडिट भी कर सकते हैं। इसके बाद का जो फीचर्स है, अगर मैं इसे प्ले करके दिखाना चाहूँ तो ये कैसा दिखेगा मैं दिखाता हूँ। विंडो कंट्रोल एंड टी को अगर मैं प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि ये कैसा शो होगा। मैं पहले इसे बंद कर देता हूँ एंड हमारे पास है विंडो कंट्रोल टी। जब मैंने विंडो कंट्रोल टी को प्रेस किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये टॉप पे पिन हो चुका है। अब मैं इसे हटा देता हूँ और आता हूँ नेक्स्ट फीचर्स के तरफ में, जो है एवेक। क्या होता है कि हम थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस को डाउनलोड करते हैं विंडोज़ को एवेक रखने के लिए, ओपन रखने के लिए, स्क्रीन को स्लिप मोड में जाने से रोकने के लिए। यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आप इसे जब इनेबल कीजिएगा तो कीप स्क्रीन एवेक को यहाँ पे ऑन कर दीजिएगा तो आपका स्क्रीन हमेशा ओपन रहेगा। कलर पिकर में जाते हैं। कलर पिकर मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया क्योंकि जैसे इसका कोड जो है वो है विंडो शिफ्ट सी। जब विंडो शिफ्ट और सी को मैं प्रेस करता हूँ तो जहाँ पे भी मेरा कर्सर होगा उसका जो कलर है वो कलर का कोड ये शो करेगा। ये मुझे बहुत ही कमाल का फीचर्स लगा कि आप कर्सर को जहाँ पे ले जाते हैं वहाँ का ये कोड दिखाता है। इसके बाद जो है ये फैंसी जॉन्स है। फैंसी जॉन्स क्या है, बेसिकली आपको जो है अगर मल्टीटास्किंग करना है, अगर आप मल्टीटास्किंग करना चाहते हैं तो उसके लिए यह बहुत ही शानदार सा इसका शॉर्टकट आप यहाँ पे देख सकते हैं। शॉर्टकट को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप आसानी से कर सकते हैं। फाइल लॉक स्मिथ है, इसके बाद फाइल एक्सप्लोरर एडोन्स, फाइल एक्सप्लोरर में एडॉन्स डाल सकता है। क्या क्या एडॉन्स होगा, एक प्रीव्यू पेन डाल देगा, आपका जो भी है वो प्रीव्यू हो सकता है। उस प्रीव्यू पेन के अलावा में आपके पास जो है थंबनेल आइकन का जो है प्रीव्यू डाल देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि थंबनेल के आइकन का प्रीव्यू, एस वी जी फाइल हो वगैरह वगैरह सारा कुछ आप देख सकते हैं। ये होस्ट फाइल एडिटर है, ये भी है। इसके बाद का जो फीचर्स है बहुत ही कमाल का इमेज रिसाइजर। हमने बहुत सारा थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का इस्तेमाल किया है इमेज रिसाइजर के तौर पे, बट अब powertoys को डाउनलोड करने के बाद आपके पास इनबिल्ड इमेज रिसाइजर ऐप होता है। इसके बाद है कीबोर्ड मैनेजर। कीबोर्ड मैनेजर क्या है, बेसिकली जो कीबोर्ड का आपका शॉर्टकट है आप उसको रीमैप कर सकते हैं और रीमैप करके अपने हिसाब से शॉर्टकट को डिज़ाइन कर सकते हैं। इसके बाद है माउस यूटिलिटीज़। माउस यूटिलिटीज़ क्या है कि कभी कभी क्या होता है कि हम काम करते हैं, हम भूल जाते हैं कि हमारा माउस कर्सर कहाँ है। तो जैसे ही आप लेफ्ट साइड के कंट्रोल विंडो को दो बार प्रेस कीजिएगा, ये यहाँ पे शो करेगा कि माउस कर्सर कहाँ पे है। आपको इस विंडो को प्रेस करना है, टू टाइम्स प्रेस किए और यहाँ पे दिखा रहा है कि आपका कर्सर कहाँ पे है। तो ये कर्सर माउस को फाइंड करने का बहुत ही कमाल का चीज़ है। इसके बाद का जो है ये है पावर रीनेम। ये आप जो है बल्क में फाइल्स को रीनेम कर सकते हैं, ये इसके लिए बहुत ही शानदार सा चीज़ है। इसके बाद का जो फीचर्स है मुझे बहुत पसंद आया, ये है powertoys रन। ये बेसिकली क्या है कि एक powertoys सर्च है, अल्ट और स्पेस डाल के देखिए यहाँ पे टाइप करने के लिए आया। मैं अगर challenger Jha टाइप करूँगा तो ये आपका जो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र है उसमें सर्च करेगा challenger Jha. तो इस ये भी एक कमाल का फीचर्स है कि आप किस सॉफ्टवेयर पे काम कर रहे हैं वहाँ से आप डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं। ये उसके बाद है क्विक एसेंट। क्विक एसेंट को आप देख सकते हैं। क्विक एसेंट क्या है कि अगर मैं क्विक एसेंट के अंदर में जाऊँ, ये एक अल्टरनेटिव वे है एसेंट एसेंटेड करेक्टर को टाइप करने के लिए। इसके बाद है स्क्रीन रूलर, यहाँ पे आप स्क्रीन रूलर इनेबल कर सकते हो, उसका शॉर्टकट भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद है शॉर्टकट गाइड। आपको आपको सिस्टम का शॉर्टकट जानना है तो आप यहाँ से टैप कीजिएगा Windows shift and forward slash, तो शॉर्टकट गाइड आ जाएगा। टेक्स्ट एक्सट्रैक्टर क्या है, बेसिकली ये जो है आपका जो सिस्टम है उसका टेक्स्ट को ये एक्सट्रैक्ट करता है। जैसे कि मान लीजिए ये मैंने आया, अब मैं यहाँ पे इसे सेलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे इतना जितना देर सेलेक्ट हुआ है उसका टेक्स्ट को ये एक्सट्रैक्ट कर देगा। अब मैं अगर चाहूँ तो यहाँ पे देखिए पेस्ट किया, जो मैंने पेस्ट किया है वो टेक्स्ट ही जो है वो एक्सट्रैक्ट हुआ था, उसी को मैंने पेस्ट कर दिया है। इसके बाद है वीडियो कॉन्फ्रेंस एंड म्यूट। यहाँ से आप एक ही बार में अपना जो वीडियो कॉन्फ्रेंस पे रहिएगा उसको म्यूट, वेबकैम और माइक्रोफोन को आसानी से कर सकते हो। तो देख सकते हैं आपकी powertoys के अंदर कितना सारा फीचर्स है जो आपके सिस्टम को पावर अप कर देगा, एक एडवांस सिस्टम बना देता है। उम्मीद करते हैं माइक्रोसॉफ्ट का ये सॉफ्टवेयर powertoys आपको बहुत पसंद आया होगा और इसके जो फीचर्स हैं, जो एड ऑन फीचर्स हैं, वो तो आपके सिस्टम को एकदम पावर अप कर दिए होंगे।
चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही वीडियोस देखते रहने के लिए। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।